हमारे स्पेशल बुलेटिन कश्मीर डायरी में आप सभी का स्वागत है। शुरुआत करते हैं खबरों के साथ। बता दें, जम्मू कश्मीर में एक बार फिर से आतंकियों की कायराना हरकत सामने आई है। आतंकवादियों ने कुलगाम जिले के गोपालपोरा इलाके में एक हाई स्कूल की हिंदी महिला शिक्षक पर आतंकवादियों ने हमला कर दिया है। गोली लगने से महिला शिक्षक गंभीर रूप से घायल हो गई। घायल को अस्पताल ले जाया गया, लेकिन उसने रास्ते में ही दम तोड़ दिया। सूचना मिलते ही पुलिस और सुरक्षा बल के जवान मौके पर पहुंचे और इलाके की घेराबंदी कर दी गई। आतंकी की तलाश की जा रही है। और ज्यादा जानकारी के साथ माफ कीजिएगा, ब्यूरो चीफ ज्योति पचनंदा हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनका रुख करेंगे ज्यादा जानकारी के लिए। ज्योति, लगातार घाटी में टारगेट किलिंग के मामले जो हैं लगातार बढ़ते जा रहे हैं। एक और मामला, ताजा मामला फिर से सामने आया है।
देखिए, आज का जो इंसिडेंट था इसने निसंदेह गवर्नमेंट के जो प्लान्स थे, जो उनके एफर्ट्स थे, जिस तरह से वो पिछले कई दिनों से कोशिश कर रहे थे कि कश्मीर में शांति बहाली की जाए और जो कश्मीरी माइग्रेंट्स हैं जो वहां पर पीएम पैकेज पर जॉब कर रहे हैं वो लगातार प्रदर्शन कर रहे थे लगभग पिछले 20 दिनों से, और वो यही कह रहे थे कि वो यहाँ अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं कर पा रहे हैं, लिहाजा उन्हें कहीं भी स्थानांतरित किया जाए जहां भी उनको सेफ्टी लगती है पूरे इंडिया में कहीं भी, इंक्लूडिंग जम्मू।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन प्रशासन उनको इस तरह से मनाने में लगा था कि यहाँ ऐसी कोई बात नहीं है, जो हो चुका है हो चुका है, आगे उन्हें पूरी सुरक्षा दी जाएगी। लेकिन आज के इंसिडेंट ने एक बार फिर से सरकार के जितने भी प्लान थे उनको शटर्ड कर दिया है, धूमिल कर दिया है।
हम्म
और तब भी से ही कश्मीरी उन्होंने जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग अवरुद्ध किया हुआ, सड़कों पर लेटे हुए हैं और यही कह रहे हैं कि सरकार, उनका ये भी कहना था कि भारतीय जनता पार्टी और जम्मू कश्मीर सरकार दोनों ने ही उन्हें छला है, उन्हें धोखा दिया है, उन्होंने झूठे आश्वासन किए थे जो पूरे नहीं हुए हैं।
हम्म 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 हम्म
ना तो यहाँ पर सुरक्षित है, ना महफूज है और ना ही नौकरी कर पा रहे हैं, लिहाजा उन्हें कहीं भी स्थानांतरित किया जाए। अब वो उन्होंने पूरा 24 घंटे का अल्टीमेटम दिया है सरकार को कि 24 घंटे में हमारे लिए कोई फैसला किया जाए, अन्यथा वो खुद ही कश्मीर छोड़ के जम्मू चले जाएंगे।
हम्म। जी, जिस तरह से देखिए यहाँ पर एक हिंदी शिक्षक की हत्या की गई है, गोली मारी गई है, इसको लेकर के क्या कुछ प्रशासनिक तौर पर एक्शन लिया जा रहा है?
देखिए, जिस तरह कभी भी कोई वारदात होती है उसके बाद पुलिसकर्मी, सुरक्षाकर्मी वहां पहुंचते हैं, मौके की स्थिति का जायजा लिया जाता है, उसके बाद एक्शंस होते हैं और उसके बाद एक बयानबाजियां शुरू होती हैं कि हम उनका बदला लेंगे, हम ये करेंगे, ये कायराना हरकत है।
हम्म हम्म
तो इस तरह के तमाम पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स भी आना शुरू हो जाती हैं और ऐसा आज भी हो रहा है। लेकिन आप देखिए, टारगेट किलिंग के तहत चुन चुनकर लोगों को मारा जा रहा है, तो निसंदेह दहशत का माहौल पनप चुका है। हालांकि सुरक्षा बलों ने लगातार इनकाउंटर्स करते हुए कई आतंकवादियों को मौत के घाट उतार दिया है, बावजूद इसके ये कहां से आतंकी आ रहे हैं और बिल्कुल टारगेट किलिंग करते हैं। आज भी जैसे वो स्कूल में घुस के उन्होंने उनको मारा है, तो एक बहुत बड़ी वारदात है। अब तभी से ही जितने भी जम्मू के रहने वाले थे, जम्मू के सांबा जिले के ये रहने वाले थे, इनके घर में पूरा इस तरह का माहौल है जैसे अभी ये जितने भी कश्मीर में लोग हैं अभी लौट आ जाएंगे। तो कुल मिलाकर स्थितियां बहुत सहज नहीं है, संवेदनशील मामला है और सरकार को इस समय अगर कोई बड़ी कार्रवाई जब तक नहीं करेंगे तब तक कोई कॉन्फिडेंस मेजर डेवलप ही नहीं होंगे कि इनको किसी तरह भी अब कन्विंस करना लगभग नामुमकिन सा प्रतीत हो रहा है।
जी जी ज्योति, बने रहिए, आगे लगातार अपडेट्स आपसे लेते रहेंगे। बड़ी जानकारी और महत्वपूर्ण जानकारी अपने दर्शकों तक पहुंचा रहे थे। बता दें कि जम्मू कश्मीर में फिर से टारगेट किलिंग के निशाने पे आई हैं एक हिंदू शिक्षक। तो जम्मू कश्मीर के अवंतीपोरा में सेना और आतंकियों के बीच आज सुबह से ही मुठभेड़ शुरू हो गई है, जिसमें सुरक्षा बलों को एक बड़ी कामयाबी मिली है। सुरक्षा बलों ने मुठभेड़ में 2 आतंकवादियों को मार गिराया है, तो वहीं सुरक्षा बलों ने आतंकियों के कब्जे से 2 AK-47 भी बरामद की है। और ज्यादा जानकारी के लिए ब्यूरो चीफ ज्योति पचनंदा हमारे साथ बने हैं, उनका रुख कर लेते हैं। ज्योति, अवंतीपुरा में सुरक्षा बलों का लगातार सर्च ऑपरेशन जारी है, लगातार आतंकियों की खोजबीन वहां पर की जा रही है और पकड़े गए आतंकियों के पास से 2 AK-47 बरामद किया गया है। क्या कुछ और जानकारी?
जिस तरह सुरक्षा बलों
कुलगाम जिले के गोपालपोरा इलाके में एक हाई स्कूल की हिंदी महिला शिक्षक पर आतंकवादियों ने हमला कर दिया है। गोली लगने से महिला शिक्षक गंभीर रूप से घायल हो गई। घायल को अस्पताल ले जाया गया, लेकिन उसने रास्ते में ही दम तोड़ दिया। सूचना मिलते ही पुलिस और सुरक्षा बल के जवान मौके पर पहुंचे और इलाके की घेराबंदी कर दी गई। आतंकी की तलाश की जा रही है। और ज्यादा जानकारी के साथ माफ कीजिएगा, ब्यूरो चीफ ज्योति पचनंदा हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनका रुख करेंगे ज्यादा जानकारी के लिए। ज्योति, लगातार घाटी में टारगेट किलिंग के मामले जो हैं लगातार बढ़ते जा रहे हैं। एक और मामला, ताजा मामला फिर से सामने आया है।
देखिए, आज का जो इंसिडेंट था इसने निसंदेह गवर्नमेंट के जो प्लान्स थे, जो उनके एफर्ट्स थे, जिस तरह से वो पिछले कई दिनों से कोशिश कर रहे थे कि कश्मीर में शांति बहाली की जाए और जो कश्मीरी माइग्रेंट्स हैं जो वहां पर पीएम पैकेज पर जॉब कर रहे हैं वो लगातार प्रदर्शन कर रहे थे लगभग पिछले 20 दिनों से, और वो यही कह रहे थे कि वो यहाँ अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं कर पा रहे हैं, लिहाजा उन्हें कहीं भी स्थानांतरित किया जाए जहां भी उनको सेफ्टी प्लेस लगती है पूरे इंडिया में कहीं भी, इंक्लूडिंग जम्मू। लेकिन प्रशासन उनको इस तरह से मनाने में लगा था कि यहाँ ऐसी कोई बात नहीं है, जो हो चुका है हो चुका है, आगे उन्हें पूरी सुरक्षा दी जाएगी। लेकिन आज के इंसिडेंट ने एक बार फिर से सरकार के जितने भी प्लान थे उनको शटर्ड कर दिया है, धूमिल कर दिया है। और तब भी से ही कश्मीरी उन्होंने जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग अवरुद्ध किया हुआ, सड़कों पर लेटे हुए हैं और यही कह रहे हैं कि सरकार, उनका ये भी कहना था कि भारतीय जनता पार्टी और जम्मू कश्मीर सरकार दोनों ने ही उन्हें छला है, उन्हें धोखा दिया है, उन्होंने झूठे आश्वासन किए थे जो पूरे नहीं हुए हैं। ना तो यहाँ पर सुरक्षित है, ना महफूज है और ना ही नौकरी कर पा रहे हैं, लिहाजा उन्हें कहीं भी स्थानांतरित किया जाए। अब वो उन्होंने पूरा 24 घंटे का अल्टीमेटम दिया है सरकार को कि 24 घंटे में हमारे लिए कोई फैसला किया जाए, अन्यथा वो खुद ही कश्मीर छोड़ के जम्मू चले जाएंगे।
जी, जिस तरह से देखिए यहाँ पर एक हिंदी शिक्षक की हत्या की गई है, गोली मारी गई है, इसको लेकर के क्या कुछ प्रशासनिक तौर पर एक्शन लिया जा रहा है?
देखिए, जिस तरह कभी भी कोई वारदात होती है उसके बाद पुलिसकर्मी, सुरक्षाकर्मी वहां पहुंचते हैं, मौके की स्थिति का जायजा लिया जाता है, उसके बाद एक्शंस होते हैं और उसके बाद एक बयानबाजियां शुरू होती हैं कि हम उनका बदला लेंगे, हम ये करेंगे, ये कायराना हरकत है। तो इस तरह के तमाम पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स भी आना शुरू हो जाती हैं और ऐसा आज भी हो रहा है। लेकिन आप देखिए, टारगेट किलिंग के तहत चुन चुनकर लोगों को मारा जा रहा है, तो निसंदेह दहशत का माहौल पनप चुका है। हालांकि सुरक्षा बलों ने लगातार इनकाउंटर्स करते हुए कई आतंकवादियों को मौत के घाट उतार दिया है, बावजूद इसके ये कहां से आतंकी आ रहे हैं और बिल्कुल टारगेट किलिंग करते हैं। आज भी जैसे वो स्कूल में घुस के उन्होंने उनको मारा है, तो एक बहुत बड़ी वारदात है। अब तभी से ही जितने भी जम्मू के रहने वाले थे, जम्मू के सांबा जिले के ये रहने वाले थे, इनके घर में पूरा इस तरह का माहौल है जैसे अभी ये जितने भी कश्मीर में लोग हैं अभी लौट आ जाएंगे। तो कुल मिलाकर स्थितियां बहुत सहज नहीं है, संवेदनशील मामला है और सरकार को इस समय अगर कोई बड़ी कार्रवाई जब तक नहीं करेंगे तब तक कोई कॉन्फिडेंस मेजर डेवलप ही नहीं होंगे कि इनको किसी तरह भी अब कन्विंस करना लगभग नामुमकिन सा प्रतीत हो रहा है।
जी जी ज्योति, बने रहिए, आगे लगातार अपडेट्स आपसे लेते रहेंगे। बड़ी जानकारी और महत्वपूर्ण जानकारी अपने दर्शकों तक पहुंचा रहे थे। बता दें कि जम्मू कश्मीर में फिर से टारगेट किलिंग के निशाने पे आई हैं एक हिंदू शिक्षक। तो जम्मू कश्मीर के अवंतीपोरा में सेना और आतंकियों के बीच आज सुबह से ही मुठभेड़ शुरू हो गई है, जिसमें सुरक्षा बलों को एक बड़ी कामयाबी मिली है। सुरक्षा बलों ने मुठभेड़ में 2 आतंकवादियों को मार गिराया है, तो वहीं सुरक्षा बलों ने आतंकियों के कब्जे से 2 AK-47 भी बरामद की है। और ज्यादा जानकारी के लिए ब्यूरो चीफ ज्योति पचनंदा हमारे साथ बने हैं, उनका रुख कर लेते हैं। ज्योति, अवंतीपुरा में सुरक्षा बलों का लगातार सर्च ऑपरेशन जारी है, लगातार आतंकियों की खोजबीन वहां पर की जा रही है और पकड़े गए आतंकियों के पास से 2 AK-47 बरामद किया गया है। क्या कुछ और जानकारी?
जिस तरह सुरक्षा बलों
राज्यपाल, जम्मू कश्मीर प्रशासन जो लगातार कश्मीर घाटी के अंदर अल्पसंख्यक समुदायों की सुरक्षा को लेकर जो आश्वासन दे रहा है, वो तमाम आश्वासन आज खोखले साबित हो रहे हैं। तमाम आश्वासनों पर आज कहीं ना कहीं आतंकवादी भारी साबित हो रहे हैं, यानी लगातार वहां पर लक्षित हत्याएं हो रही हैं और सरकार पूरी तरह से उनको रोकने में नाकामयाब साबित हो रही है। इसके साथ ही शिवसेना आज इस पत्रकार वार्ता से गृह मंत्रालय से, जम्मू कश्मीर प्रशासन से अपील करती है कि कश्मीर घाटी के अंदर रहने वाले अल्पसंख्यक समुदायों को जल्द से जल्द हथियार लाइसेंस मुहैया करवाए जाएं।
तो जम्मू कश्मीर में आए दिन कश्मीरी पंडितों की हत्या को लेकर कश्मीरी पंडितों का विरोध प्रदर्शन जारी है, लेकिन अब कुलगाम में एक हिंदू महिला टीचर की हत्या ने सबको डरा कर रख दिया है। वहीं प्रदर्शनकारी पंडितों का ये कहना है कि हम सरकार को 24 घंटे दे रहे हैं, नहीं तो हम खुद कश्मीर छोड़ देंगे। हमें LG और बीजेपी पर भरोसा नहीं है, उन्होंने हमारे साथ हर समय खोखले वादे किए हैं।
जी बताइए। देखिए, मैं संजय कोल हूं, मैं वेस्टू कॉलोनी से बोल रहा हूं। पिछले 15-16 दिन से हम लोग यहाँ पर प्रदर्शन कर रहे हैं क्योंकि हमारा पीसफुल प्रोटेस्ट था। जो आज हमारी जो बहन जो रजनी बाला का जो निर्मम हत्या की गई है, हम इसके खिलाफ आ गए हैं सारे। हम तो कहते हैं कि कोई भी इनोसेंट किलिंग हो, हम हर किसी इनोसेंट किलिंग के खिलाफ है, चाहे वो कोई भी हो, कास्ट हो, क्रीड हो, कोई भी रिलीजन, यानी कोई भी रिलीजन नहीं, मगर हम इनोसेंट किलिंग के खिलाफ है। ये जो हलाकत है ये रुकनी चाहिए और हम आपके माध्यम से अपने जितने भी बाशऊर यहाँ के जो सिविल सोसाइटी है उनसे गुजारिश करते हैं कि वो भी हमारे इस प्रदर्शन में शामिल हो जाए और अपनी सॉलिडेरिटी इस रजनी बाला के हक में दे।
तो हमारे हालात कुछ और ही बिगड़े हुए हैं। किलिंग हो गई, वो भी एक औरत की। इनके हाथ नहीं कांपते सर, बच्चा हो औरत हो, इनको कोई फर्क ही नहीं पड़ता। इसलिए मैं बस यही बोल रही हूँ कि सर यहाँ पे सब कुछ खत्म हो चुका है। जो हम कश्मीरियत की बात करते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन पे भरोसा करते हैं, LG साहब पे भरोसा करते हैं, JKP पे भरोसा करते हैं, वो सारी चीज़ें ख़त्म है। हमें किसी से कोई उम्मीद नहीं है। अब हम देख लेंगे हमें क्या करना है, वो हम तक छोड़ दीजिए बस।
वो हम डिसाइड करेंगे सर, क्योंकि हमें ही डिसाइड करना है, क्योंकि हमें पता ही नहीं हम में से कौन सेफ है, किसका अगला निशाना, कौन गोली पे, कितने गोली के निशाने पे होगा, वो अभी हमें पता ही नहीं है, बट होगा हम में से ही। तो इसलिए हम आपस में इसीलिए यहाँ इकट्ठा हुए हैं। आज हम फाइनल सोल्यूशन निकालेंगे और वो करके रहेंगे।
तो वहीं जम्मू कश्मीर में बजरंग दल ने टारगेट किलिंग को लेकर के विरोध प्रदर्शन किया। वहीं प्रदर्शनकारियों का ये कहना है कि बेशक आतंकवादियों को सुरक्षाकर्मी मार रहे हैं, लेकिन स्थानीय आतंकवाद को सरकार खत्म नहीं कर पा रही है। जब तक वहां पर हिंदुओं को बसाया नहीं जाएगा तब तक आतंकवाद वहां खत्म नहीं होगा। यह सरकार युवाओं को माफी देने की कोशिश में रहती है और यही युवा कश्मीर पर टारगेट किलिंग कर रहा है। जिस किसी ने भी बंदूक उठाई उसको उस मौत के घाट उतार देना चाहिए, उन्हें कोई माफी नहीं देनी चाहिए।
बजरंगी है, मैं राष्ट्रीय बजरंग दल का प्रदेश का अध्यक्ष हूँ। हमारा आज का विरोध प्रदर्शन जो है वो यूटी सरकार के खिलाफ है, केंद्र सरकार के खिलाफ है। देखिए, जिस प्रकार से टारगेट किलिंग कश्मीर के अंदर थमने का नाम नहीं ले रही, आज फिर कुलगाम के दक्षिण क्षेत्र में आज एक महिला जो गोपालपुरा हाई सेकेंडरी स्कूल में जो टीचर थी, उसकी गोली मारकर हत्या कर दी गई। ये टारगेट किलिंग कब रुकेगी? हम सरकार से बार बार आग्रह कर रहे हैं कि सख्ती की जाए, कश्मीर के अंदर उन ताकतों को कुचला जाए जो देश विरोधी हैं, जो हिंदुओं को टारगेट कर रही हैं, जो कश्मीर के अंदर हिंदुओं को बसने नहीं देना चाहती। हम देश के पूर्ण हिंदुओं को आह्वान करते हैं कि हर हिंदू कश्मीर की तरफ बढ़े, अपने पैर कश्मीर की तरफ लेकर जाए। जब तक हिंदू कश्मीर के अंदर नहीं बसेगा तब तक ये आतंकवाद समाप्त होने वाला नहीं।
जम्मू कश्मीर नेशनल पैंथर्स पार्टी के सुप्रीमो प्रोफेसर भीम सिंह का निधन हो गया। उन्होंने मंगलवार की सुबह जम्मू के बख्शी नगर अस्पताल में अंतिम सांस ली। बता दें, भीम सिंह कुछ महीनों से बीमार चल रहे थे। वहीं उनके निधन पर जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री ने भी दुख जताया है।
अपने आप में एक बड़ा बड़ा महत्वपूर्ण है। समाज के मुद्दों को लेकर के, राजनीतिक मुद्दों को लेकर के हमेशा, चाहे वो कोर्ट के माध्यम से, दूसरे तरीकों से लड़ते रहे। उनके परिवार के प्रति संवेदना व्यक्त करता हूं। निश्चय ही एक रिक्तता, खालीपन राजनीति में आया है। भीम सिंह जी की कमी को पूरा नहीं किया जा सकता। एक अच्छे नेता, संघर्षशील नेता, मैं उनके परिवार के प्रति संवेदना व्यक्त करता हूं, उनको सच्चे हृदय से श्रद्धांजलि देता हूं।
वो न केवल पार्टी के हेड थे बल्कि रियासत जम्मू कश्मीर का जो पॉलिटिक्स है उसके वो कंप्यूटर थे, लिविंग कंप्यूटर थे।
वो हिस्टोरियन थे। रियासत जम्मू कश्मीर कब बनी, क्या बनी, कैसे बने, किन हालात में बनी, और यहाँ के शूरवीर राजू महाराजू ने 1846 में इस रियासत को एक कैसे किया, इकट्ठा कैसे किया और रियासत जम्मू कश्मीर व लद्दाख एक स्टेट बनाई, विशाल स्टेट बनाई। और इस विशाल स्टेट पर आपको पता है सर कि इस पर अमेरिका की नज़रें थीं, अंग्रेज़ों की नज़रें थीं, लेकिन हमारे जो शूरवीर बादशाह थे महाराजा प्रताप सिंह, उन्होंने इन अंग्रेज़ों को नीड़े नहीं कभी बजने दिया। वो बस जब आते थे अपनी स्टोरी सुनाने के लिए वो लेट जाते थे, तो हाँ मैंने सुन लिया, ओके गो, उनको चाय शाय पिला के कि उनकी मर्ज़ी थी। ये आपको, आप बच्चे हैं, आप भी समझो।
क्योंकि देश का जो नाम जो है भीम सिंह जी ने एज ए इंडिविजुअल, एज एक स्टेट्समैन उन्होंने पूरी दुनिया में भारत का नाम ऊंचा किया है। और मुझे याद है कि पहली बार जब मैं भीम सिंह जी के साथ लंदन में हम एक कश्मीर के रिलेटेड कॉन्फ्रेंस थी, तो वहाँ पे पाकिस्तान की जैसे बेनज़ीर भुट्टो जैसी शख्सियत वहाँ पे आई थी। और उस कॉन्फ्रेंस में 3 दिन की कॉन्फ्रेंस थी और उस कॉन्फ्रेंस में जब हमारा जो आने जाने का और वहाँ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से था कि हफ्ता रुकना वहाँ पे और आना जाना उनका था और होटल भी अकोमोडेशन उनकी थी। तीसरे दिन जब उस कॉन्फ्रेंस में एक रेजोल्यूशन ये डाला गया कि ये कश्मीर का जो मसला है ये डिस्प्यूटेड है, इसको यूएनओ में भेजना चाहिए, एक रेजोल्यूशन डालो। और मुझे याद है कि भीम सिंह जी खड़े हुए और उन्होंने जितने भी जो लोग थे इस तरीके की बात करने वाले उनकी ऐसी तैसी करके रख दी।
गरीब कल्याण योजना सेवा कार्यक्रम के 8 साल पूरे होने पर कारगिल के सैयद मेहदी मेमोरियल ऑडिटोरियम हॉल में एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जहां लोग अलग अलग विभागों के स्टॉलों पर जाकर योजनाओं की जानकारी जुटाते नजर आए। वहीं इस दौरान मुख्य अतिथि फिरोज अहमद खान ने डीसी कारगिल संतोष सुखदेव के साथ सभी स्टॉलों का दौरा किया।
के साथ एक रिव्यू ले रहे थे कि जो स्कीम वो लोग हमारे यूनियन गवर्नमेंट जो बनाता है गरीबों के लिए और जो पैसा जो इस स्कीम के तहत एक बेनिफिशरी को वो लोग देते हैं, क्या वाकई वो स्कीम अव्वल तो ये है कि वो स्कीम इम्प्लीमेंट हो रहा है कि नहीं है। दूसरी बात यह है कि जो पैसा उनके नाम पे दिया जाता है क्या वो डायरेक्ट उनके अकाउंट में पहुंचता है कि नहीं पहुंचा है। तो जैसे कि बहुत सारे स्कीम्स हमारे मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में यहाँ पे हमारे डिस्ट्रिक्ट में भी इम्प्लीमेंट किया जा रहा है, हम सब जानते हैं। तो और हमें उम्मीद भी है कि जो जिस हिसाब से हमें फीडबैक मिलता है मुख्तलिफ डिपार्टमेंट से, उससे ये अंदाज़ा आता है कि उस जो स्कीम्स हैं उनकी सही इम्प्लीमेंटेशन भी हो रही है और लोग जो हैं उसका फ़ायदा भी ले रहे हैं।
विश्व तंबाकू निषेध दिवस के मौके पर जम्मू में जागरूकता रैली का आयोजन किया गया, जिसमें लोगों को धूम्रपान या तंबाकू चबाने के प्रतिकूल प्रभावों के बारे में सूचित किया गया। इस दौरान लोगों ने कहा कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के आदर्श वाक्य के अनुसार स्वास्थ्य पेशे में सभी कर्मियों को हर दिन धूम्रपान को रोकना सुनिश्चित करना चाहिए। जम्मू के गांधीनगर अस्पताल में कई स्कूलों और महाविद्यालयों के पैरामेडिकल छात्रों के सहयोग से राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम और साथ ही तंबाकू नियंत्रण कार्यक्रम के तहत विश्व तंबाकू निषेध दिवस पर एक रैली का आयोजन किया गया, जिसे अस्पताल के आपातकालीन गेट के सामने से झंडी दिखाकर रवाना किया गया। इस रैली में छात्रों ने अपने हाथ में तंबाकू निषेध के लेकर पूरे गांधीनगर में युवाओं को संदेश दिया कि तंबाकू का सेवन न करें।
SBU college of nursing के स्टूडेंट्स हैं। हम यहाँ गांधीनगर में आए थे लोगों को अवेयर करने के लिए कि आज के दिन टबाको डे था 31 मई को, और अवेयर करने के लिए कि जो हमारी यंग यूथ है जो तंबाकू नोशी करती है, ताकि वो उससे अवेयर रहें, जिसकी वजह से कैंसर फैल रहा है, जो और बीमारियाँ आ रही हैं जैसे लंग डिजीज़ आ रही हैं, तो वो सब खत्म हो सके।
तो जम्मू कश्मीर के बारामूला में बुधवार को देश की सेवा करने वाली जवान मुदस्सिर अहमद ने जैश ए मोहम्मद गुट के 3 पाकिस्तानी आतंकियों को मार गिराया था और इस दौरान मुदस्सिर शहीद हो गए थे, जिन पर पूरे देश को नाज है। वहीं सोशल मीडिया पर उनका एक भावुक कर देने वाला वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें वो हम जिएंगे हम मरेंगे ए वतन तेरे लिए गाना गा रहे हैं।
दिल दिया है जां भी दे, जिएंगे और मरेंगे ऐ वतन तेरे लिए। दिल दिया है जां भी दे, हम जिएंगे और मरेंगे।
ऑल जम्मू कश्मीर स्वयंसेवी सेवानिवृत्ति कर्मचारी संघ ने जम्मू के प्रेस क्लब के बाहर धरना प्रदर्शन किया। ये धरना VRS union के अध्यक्ष देवराज बाली के नेतृत्व में किया गया, जिसमें प्रदर्शनकारियों ने RTC प्रबंधन और परिवहन प्राधिकरण के उच्च अधिकारियों के अड़ियल रवैये की आलोचना की और उपराज्यपाल और मुख्य सचिव से उनकी मांगों को संज्ञान में लेने की अपील की।
आज का जो हमारा डेमॉन्स्ट्रेशन था ट्रांसपोर्ट हाई अथॉरिटी के खिलाफ, फाइनेंस डिपार्टमेंट के खिलाफ, क्योंकि सरकार के साथ जो हमारी कमिटमेंट होती वो सरकार ने आज तक पूरी नहीं की। सरकार के आर्डर के मुताबिक हमारे बिल बने थे, जिसमें COLA arrear, 6 pay commission arrear and DA arrear, जिसमें VRS employee, GHS employee and army retirement, जिनका अमाउंट है 67,95,94,710 रुपये, वो सिविल सेक्रेटरीट में पड़े हुए हैं। हम सरकार से ये मांग करते हैं वो पेमेंट हमारी जल्द तो जल्द रिलीज़ करी जाए। जबकि फाइनेंस डिपार्टमेंट ने ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट को 171 करोड़ 38 लाख रुपया रिलीज़ किया है, जिसमें हमारा 67 करोड़ 95 लाख है। हम यही सरकार से ये मांग करते हैं कि हमारी जो पेमेंट है वो विद इन डेज तक रिलीज़ की जाए। अगर भाई ऐसा नहीं होता तो हमारा ये जो धरना प्रदर्शन जारी रहेगा। धन्यवाद।
अनंतनाग में मनरेगा के तहत काम कर रहे मजदूर संघ ने प्रदर्शन किया, जिसमें उन्होंने ये बताया कि 3 साल से इनका भुगतान नहीं किया गया है, जिसकी वजह से ये लोग प्रदर्शन कर रहे हैं और इस दौरान उन्होंने अधिकारियों से जल्द से जल्द भुगतान करने का आग्रह किया।
हमारे मुश्किलात है, वो मुश्किलात से हम बहुत दो चार हुए हैं। यहाँ पे हमारी जो सबसे बड़ी है, मतलब 2017-18 की जो पेमेंट हमें फंसी हुई है, उससे हमें बहुत ही मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हमने वेंडर्स जो थे, हमने किसी ने सीमेंट दिया है, किसी ने बाजरी दिया है, किसी ने रेत दिया है, किसी ने ईंट दिए है, मतलब किसी ने बैंक से लोन लेके वो काम, वो मटेरियल सप्लाई किया था ब्लॉक से, मगर बदकिस्मती से अभी तक उसका जो मटेरियल पेमेंट है वो वागुज़ार नहीं की गई है।
आप चाहते क्या है सर?
जी, हम यही कहना चाहते हैं कि जो हमारी मटेरियल पेमेंट है जो 17-18 और 21-22 की जो है, वो मेहरबानी करके जो भी मटेरियल पेमेंट पेंडिंग पिछले सालों से पड़ी है वो वागुज़ार किया जाए।
21-22 आज तक।
तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए jantantra tv. नमस्कार।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए jantantra tv ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।